इश्वर से हमने मुलागा मनभावनी से मदुरबात की है इश्वर से हमने मुलागाद की है मनभावनी से मदुरबात की है मिली है खुशी हमको प्रभु से मिलन की बरदानों की हम पे बरसात की है बरदानों की हम पे बरसात की है इश्वर से हमने मुलागाद की है मनभावनी से मदुरबात की है इश्वर से अंद्वर नहीं इश्वर से छिए धै ओश्वर से अंद्वर से जढवावनी और से अंद्वर सम्दवर से धोक्ति है ओम शान्ति सभी सच्ची साफ दिलवाली स्वशाशक ज्यान की बुलबुलों को रवी वार की गौडली मौडलिंग आज 26 नवंबर 2023 की अव्यक्त वानी चली है नव वर्ष 1997 की पूर्व संध्या और आबु तलहटी में बने शांती वन के डाइमंड हौल के उद्घाटन के अवसर पर 31 12 1996 को जिसमें बाब दादा सभी को अब अनुभवी मूर्थ बनने को कह रहे हैं हमें अब देविगुणों और बाप से मिली शक्तियों का अनुभव करना है ज्यान के एक एक पॉइंट का अनुभव करना है अनुभवी मूर्थ बनने के क्या फायदे हैं ये समझेंगे मुर्ली में बाबा आज हमें ये भी समझाते हैं कि हमें अब तीवर पुरशार्थ करना है और करमातीत बनना है विनाश के समय के इंतजार में अलबेला नहीं बनना है और अन्त में बाप दादा हमें नुव वर्ष के लिए होमवर्ग भी देते हैं और क्या है होमवर्ग ये सुनेंगे अव्यक्तवाणी में जिसका शिर्षक है नए वर्ष में अनुभवी मोर्त बन सब को अनुभवी बनाओ शांतिवन डाइमंड जुबली हौल के उदगाटा नौसर पर बाब दादा बूले आज नजर से निहाल करने वाले बाब दादा आप सभी अती स्नेही सहयोगी स्नेह में लवलीन बच्चों को देख रहे हैं हर एक बच्चे के मस्तक में दिल में स्नेह का सबूत दिखाई दे रहा है फिर हौल में जो पीछे बैठे हैं भाई भेन बाबा कहते आप सोचेंगे कि हम पीछे वाले तो दिखाई नहीं देते हैं लेकिन बाब दादा के नैनों में ऐसी अनोखी टीवी है जिससे दूर की चीज भी सामने दिखाई दे रही है बाबा की आखों में ऐसी टीवी ऐसा लेंस है कि दूर बैठे हैं लेकिन देखो एक दम पास दिखाई दे रहे हैं दूर बैठे चीज भी या दूर बैठे जो आत्माइं हैं वो भी बाबा को एकदम सामने दिखाई दे रही हैं चाहि कहां भी कोने में बैठे हो लेकिन बाब के सामने हो अभी तो फिर भी आराम से बैठे तो हो ना बाबा कहा रहे आप सब आराम से बैठे ना इतना बड़ा हॉल बना है दिखाए ना सबी ने डायमंड हॉल लगभग 20 हचार बच्चों के बैठने की कैपसिटी एक भी पि लेकिन बाब दादा आपके दिल की खुशी को जानते हैं बाब दादा देख रहे हैं कि हर एक बच्चे को सहयोग का सबूर देने में बहुत खुशी होती है इसलिए हजारों भुजाएं दिखाई हैं तो भुजाएं सहयोग की निशानी हैं बक्ति में ब्रह्मा को भी एक बच्चे ने चारों और, चाहि देश में, čाहि वीदेश में, सभी ने चाहि धन से, चाहि जाहि तन से सहयोग अवश्य दिया है, और आज आप सब के सहयोग का सबूत, आप आराम से बैठ, देख भी रहे हो, सुन भी रहे हो, सब के सहयोग से ही, तो यग्य चल रहा है न? परिवार चल रहा है हॉल बन रहा है हां? और देखो कितना construction हो रहा है, सीवाई बढ़ रही है और सब रहे भी रहे हैं, अनुभाव भी कर रहे हैं तो बाबा कहते हैं, देखो देख भी रहे हो, उसून भी रहे हो अभी ज़्यादा ताली मी बजओ आपके खुशी की मन की तालियां बाप दादा के पास पहुँच गई है देखाई lou, बच्चे कितना खुशी से डायमन हॉल में ताली बजाते हैं तो बाबा किते ठीक है अब ताली में बज़ाओ मन की तालिया, मन की खुशी बाब दादा के पास पहुँच गई है देखो आज दो विशिष्टाएं हैं एक इस शांतीवन को जो सभी ने उमंग उत्सा से बनाया है उसका बाब दादा के साथ साथ आप बच्चे भी उदगाटन कर रहे हैं और आज रामा अनुसार नया वर्ष भी शुरू होने वाला ही है इसलिए बाब दादा सभी बच्चों को अपनी दोनों बाहों में समाते हुए दोनों बातों की मुबारक दे रहे हैं तो सभी को मुबारक हो साल भर से भी कम समय में देखो कैसे डाइमन हॉल बन गया तो बाबा कहते हैं कि बाबा सभी को अपनी बाहों में समाते हैं और बहुत-बहुत मुबारक और जैसे अभी इस समय साकार रूप में बाप के साथ उमंग उत्साह और खुशी में जोम रहे हो ऐसे ही नए वर्ष में सदा सदा अव्यक्त रूप में साथी समझना अनुभाव करना यह साथ का अनुभाव बहुत प्यारा है भगवान के साथ का अनुभाव कितना प्यारा है अनुभाव किया है ना जो अनुभाव करे वही समझ सकता है बाब दादा को भी बच्चों के बिना अच्छा नहीं लगता है बाबा का मन तो लगते ही नहीं बच्चों के बिना और तभी माइक बंद हो गया तो बाबा कहते हैं पहला पहला अनुभाव है न इसलिए यह भी ड्रामा में खेल समझना कोई भी बात नीचे उपर नहीं समझना नया नया हॉल बना है नहीं नहीं सेटिंग हो रही है तो थोड़ा उपर नीचे तो होते ही है तो बाबा कहते हैं यह पहला अनुभाव है यह भी ड्रामा में खेल समझना कोई भी बात नीचे उपर नहीं समझना अच्छा है और अच्छा ही रहेगा बहुत अच्छा बहुत अच्छा करते आप भी अच्छे बन जाएंगे और ड्रामा की हर सीन भी अच्छी बन जाएगी क्योंकि आपके अच्छे बनने के वाइबरेशन कैसी भी सीन हो negative को positive में बदल देगी इतनी शक्ति आप बच्चों में है सिर्फ use करो बाबा ने देखो हमको याद बिलाया हमारे में कितनी शक्ति है यदि हम अच्छा अच्छा कहेंगे अच्छे बन जाएंगे हमारे से अच्छे vibration निकलेंगे तो कैसी भी scene हो इसी भी परिस्थिती हो negative भी तो वो positive हो जाएगी बाबा कहते हैं अपनी शक्ति को use करो शक्तियां बहुत हैं समय पर use करके देखो तो बहुत अच्छे अच्छे अनुभाव करेंगे हमारे पास कोई वस्तु हो उसको हम समय पर use कर ले तो देखो सफलता मिलती है न तो बाबा कहते हैं समय पर use करके देखो तो अच्छे अच्छे अनुभाव होंगे यह नया हॉल और नया वर्ष तो इसमें क्या करेंगे नय वर्ष में कुछ नवीनता करेंगे न तो यह वर्ष अनुभावी मूर्थ बन औरों को भी अनुभाव कराने का वर्ष है समझा क्या करना है नया साल है तो नई नई प्रतिग्याई करते हैं तो हमें क्या करना है बाबा कहते अनुभावी मूर्थ बनो और औरों को भी अनुभाव कराओ अनुभाव करना है बाणी द्वारा मूर्थ हो या वानी मूर्थ हो अनुभव कर लिया माना आचरण में आ गया तो सिर्फ वानी मूर्थ है सिर्फ उचारण में है आचरण में है तो अनुभवी भी हो लेकिन इस वर्ष में कोई भी ऐसा बच्चा नहीं कहे कि मुझे इन बातों का तो अनुभव है लेकिन इस ब अच्छा न रहें क्योंकि ज्यान का अर्थी है सिर्फ समझना नहीं लेकिन अनुभाव करना और जब तक अनुभाव नहीं किया है तो औरों को भी अनुभावी नहीं बना सकते। पानी द्वारा बहुत अच्छा बहुत अच्छा कमाल है यहां तक आते हैं अनुभावी हो जाएं वह कोटों में कोई कोई में भी कोई है और प्रत्यक्षता का आधार अनुभाव है। प्रत्यक्षता का आधार क्या है अनुभाव है अनुभाव वाली आत्माएं पभी भी वायू मंडल वह संग के रंग में नहीं आ सकते हैं। जो कि खुद का अनुभाव है तो दोसरों की कही बातों पर कैसे विश्वास करेंगे या दोसरों के प्रभाव में कैसे आएंगे। जो खुद का अनुभाव है वो तो हमने खुद अनुभाव किया है हमारी प्रॉपर्टी है अनुभाव की अथॉरिटी है तो बाबा कहते हैं कि अनुभाव वाली आत्माएं कभी भी वायू मंडल वह संग के रंग में नहीं आ सकती हैं। सिर्फ वानि के प्रभाव वाले कभी नाचेंगे और कभी सोच में पढ़ जाएंगे, अनुभाव अर्थात पक्ता फाउंडेशन, अनुभाव कर लिया तो निश्य बुद्धी होगें, आप कोई हिला नहीं सकता, तो अनुभाव अर्थात पक्ता फाउंडेशन, आधा निशानी हैं वो छोटी बड़ी बातों में हिलेगा अचल नहीं होगा क्योंकि आने वाले बातें वो समस्याएं प्रबल हो जाती हैं इसलिए अधूरे फांडेशन वाले लड़कडाते हैं गिरते नहीं हैं लेकिन लड़कडाते हैं तो पहले इस वर्ष में अपने करना है निश्य बुद्धी बनना है पक्का फांडेशन करना है कई बच्चे आज बहुत फास्ट चलते हैं और कल थोड़ा सा चहरा बदला हुआ होता है कारण अनुभव का फांडेशन पक्का नहीं है अनुभव वाली आत्माएं कितनी भी बड़ी समस्या को ऐसे हल एक्स्पिरियंस हो गया न तो फिल फट से सोलिोशन आ जाता है समस्याएं हल कर लेते हैं जैसे कि कुछ हुआ ही नहीं है च्जार कितनी बड़ी समस्या हो आया और अपना पार्ट बजाए लेकिन साक्षी होकर न्यारे और प्यारे होकर खेल समान देखेंगे जो अनुभव मोर्थ होगा वो अपना पार्ट तो बजाए गई कैसे साक्षी होकर और न्यारे और प्यारे होकर सोचेंगे कि कोई खेल चल रहा है तो आया और अपना पार्ट बजाया लेकिन साक्षी होकर न्यारे और प्यारे होकर खेल समान देखेंगे बात नहीं खेल मनुरंजन है जब foundation जरा भी कच्चा है बातों का परिस्यतियों का कोई साइज होता है क्या foundation पक्का है तो बात चोटी लगेगी foundation कच्चा है तो बात बड़ी लगेगी चाहे 75% पक्का है चाहे 90% पक्का है तो भी हिलने का चाहाँ से संभाव है बाप दादा को बच्चों की महनत अर्था युद्ध करना अच्छा नहीं लगता महनत क्यों युद्ध क्यों क्या योगी के बजाए यूद्धे बनने वाले हो या योगी आत्माए हो युद्ध करने वाले संसकार चंद्रवंश में ले जाएंगे और योगी तु आत्मा के संसकार सूरे वंश में ले जाएंगे तो क्या बनना है सूरे वंशी या चंद्रवंशी बनना है सूरे वंशी बनना है तो युद्ध खत्म इस वर्ष मे युद्ध खत्म हुई इसमें हा नहीं कहते हो कहने से कहते हो बाप दादा तो न देखते हुए भी बच्चों की रिजल्ट देख लेते हैं हर समय की रिजल्ट नैनों के सामने नहीं लेकिन दिल में आही जाती है बाबा को तो पता है न कि कौन क्या बनेगा तो यहां साकार वतन में जब आप थोड़ा थोड़ा या बहुत हिलते हो तो बाप को वहां वतन में अनुभव होता है कि कोई हिल रहा है इसलिए जैसे शांतिवन की खुशी है, हौल की खुशी है ऐसे बाप दादा और इतने बड़े संगठन के बीच यह वाइदा करो कि इस वर्ष में हल्चल से परे हो अचल अडोल बनना ही है बनेंगे नहीं बनना ही है देखो, यहां नीचे हम बच्चे हिलते हैं अपने अपने क्षेत्र में तो बाबा को उपर पता चल जाता है कि अचल अडोल बनना ही है ऐसे है ऐसे जो समझते हैं बनना ही है सोचेंगे, करेंगे, देखेंगे यह नहीं वह हाथ उठाओ बनना ही है, यह जिसने वाइदा किया वह हाथ उठाओ अच्छा, मुबारक हो और जिन्होंने किसी भी कारण से नहीं उठाया, ऐसे नहीं हो सकता कि नहीं बनेंगे, लेकिन कोई कारण से नहीं उठाया हो, तो वह उठाओ, शर्म आता है उठाने में, तो सोचो, जब हात उठाने में शर्म आता है, तो करने के टाइम भी शर्म करना, माना हिल रहे हैं, इस पक्के हो जाएंगे क्योंकि कई बच्चे बार-बार पूछते हैं चाहे निमित्त बच्चों से या रूरिहान में बाप दादा से एक ही क्वेश्चन करते हैं बाबा विनाश की लेड़ बता दो सब बच्चे जाते हैं न कि डेट पता लग जाए उसे साफ से हम काम करें सभी का क्वेश्चन है न अच्छा बाप दादा कहते हैं डेट बता देते हैं चलो दो हजार में पूरा होगा तो क्या करेंगे 96 की मुरली है बाबा कहते हैं चलो एक बात मान लो कि दो हजार में पूरा हो जाएगा विनाश होगा तो फिर क्या करेंगे यह कोई डेट नहीं दे रहे हैं मिसंडेस्टेंड नहीं करना बाबा ऐसे ही उधारण के लिए करें मानलो 2000 में पूरा हो जाएगा तो यह मत समझे लेना कि 2000 में हो जाएगा तो यह कोई डेट नहीं दे रहे हैं मिसंडेस्टेंड नहीं करना बाप दादा पूछ रहे हैं कि समझो 2000 तक आपको बताते हैं तो क्या करेंगे अलबेले बनेंगे या तीवर पुर्शार्थी बनेंगे और बाप दादा कहते हैं कि इस वर्ष में हल चल होगी तो फिर क्या करेंगे और तीवर पुर्शार्थ कर लेंगे मना 2000 तक में बाबा यदि कहते हैं तो चार साल है और यदि बाबा कहते हैं चलो इसी साल हो जायेगा तो क्या फिर और तीवर पुर्शार्थ कर लेंगे और तेवरपुर्शार्थ कर लेंगे या थोड़ा थोड़ा डेट कॉंशेस हो जाएंगे गिंती करते रहेंगे कि इतना समय पूरा हुआ एक मास पूरा हुआ एक वर्ष पूरा हुआ बाकि इतने मास हैं तो डेट कॉंशेस बनेंगे या soul conscious बनेंगे क्या करेंगे अलबेले नहीं बनेंगे या तो नहीं सोचेंगे कि अभी तो चार वर्ष पड़े हैं क्या हुआ लास्ट वर्ष में कर लेंगे ऐसे अलबेले नहीं बनेंगे या थोड़ा थोड़ा बन जाएंगे आप नहीं भी बनेंगे तो माया सुन रही है वह ऐसी बाते आपके आगे लाएगी जो अलबेलापन आलस से बीच बीच में आएगा फिर क्या करेंगे इसलिए बाप दादा ने पहले भी सुनाया है कि डेट कॉंशेस नहीं बनो लेकिन हर समय अंतिम घड़ी है इतना हर में एवर रेड़ी रहो हर समय अंतिम घड़ी है विनाश तो जब होगा होगा अपना विनाश कब हो जाएगा आत्मा कब शरीर छोड़ देगी किस शन यह पता है तो बाबा कहते हैं कि हर घड़ी अंतिम घड़ी है हर घड़ी में एवर रेड़ी रहो अच्छा मानो बाप ददा कहते हैं 2000 के बाद होगा चलो आपने मान लिया रियल नहीं है लेकिन मान लिया तो आप 2000 में संपूर्ण बनेंगे और दोसरों को कब बनाएंगे सत्यूग में बनाएंगे क्या 2000 तक खुद बनेंगे तो फिर औरों को कब बनाएंगे सत्यूग में बनाने वाले थोड़े हैं और बनने वाले बहुत हैं उन्हों के लिए भी समय चाहिए या नहीं अगली सीजन में भी पूछा था कि कम से कम सत्युक आदिके नौलाक बने हैं नई बने हैं तो विनाश कैसे हो किस पर राज्य करेंगे पुरानी आत्माओं के ऊपर राज्य करेंगे नई आत्माईं तो तयार हुई नहीं और विनाश हो जाए तो क्या करेंगे इसलिए बाब दादा ने यह काम अपने बच्चे जो जोतीशी है न उन्हों के ऊपर ही रखा है जो जो जोतिश ही कर सकते हैं, वो बाप क्यों करेगा, जोतिश विध्या बताती है, कि कब क्या होगा, तो बाबा कहते हैं, जो बच्चे जोतिश ही हैं, उनसे पूछो कब होगा, बच्चों का काम बाप क्यों करेगा, फिर भी बाप के बच्चे हैं, उन्हों को कमाने लो, बाब क्यों करेगा, फिर भी बाप के बच्चे हैं, उन्हों को कमाने दो उन्हों की कमाई का साधन यही है, अगर किसको बहुत जल्डी हो, तो उन बच्चों से पूछो, बाप नहीं बताएगा बाबा ने कहा, मैं तो नहीं बताऊंगा, क्योंकि मैं चाहता हूँ बच्चे, soul conscious बने, late conscious ने, फिर भी जिसको जल दिये, वो जाके जोकिशी से पूछ ले, समझा इस वर्ष क्या करना है अनुभवी मूर्थ कई बच्चे रूरिहान में बहुत ही मीठी मीठी रूरिहान करते कहते हैं, क्या करें बाबा इतना तो हो गया है बाकि इतना आप कर लो राज्य हम करेंगे लेकिन समपूर्ण आप बना दो ऐसे होगा बाप मददगार जरूर है और अन्ततक रहेंगे यह गैरेंटी है, लेकिन किसके मददगार, जो पहले हिम्मत का पाउं आगे करते हैं फिर बाप मदद का दूसरा पाउं उठाने में समपूर्ण मदद करते हैं हिम्मत का पाउं उठाओ नहीं और सिर्फ कहो, बाबा आप कर लो बाबा आप कर लो तो बाप दादा भी कहेगा देखेंगे, पहले पाउं तो रखो, एक पाउं भी नहीं रखेंगे, तो कैसे होगा, इसलिए इस वर्ष में हर समय यह चेक करो, कि हिम्मत के पाउं मजबूत हैं, बाब को कहने के पहले यह चेक करो, हिम्मत का पाउं बढ़ाया और मदद नहीं मिले, यह असंभाव है, देवां मदद करेंगे। लेकिन बाब कहते हैं आप पहला पाओं तो बढ़ाओ। सिर्फ थोड़ा सा हिम्मत का पाओं बढ़ाओ। इसलिए गाया हुआ है। पहला शब्द क्या आता है। हिम्मते बच्चे मददे बाप। इसको उल्टा नहीं करो। मददे बाप और फिर ह हिम्मत बच्चों की, बाब तो मुस्कुराते रहते हैं, वह मेरे लाडले बच्चे, वह, निश्य से हिम्मत का पाउं जरा भी आगे करेंगे, तो बाब पदम गुना मदद के लिए, हर एक बच्चे के लिए, हर समय तयार है, शिव भगवान वाच, गैरिंटी है भगवान की कि आप खोशिश करो, हिम्मत करो, बाबा तो मदद करेंगे हैं, अच्छा, नए वर्ष में और क्या करेंगे, अभी तक सेवा की एक बात रही हुई है, कौन से, गीता का भगवान तो हो जाएगा, लेकिन बाब दादा ने अगले वर्ष हर जोन को कहा था, कि इसने ही संपर्क वाले तो बहुत बने हैं, और बनेंगे, लेकिन अभी वारिस निकालो, वारिस कम निकालते हैं, क्योंकि बाब दादा हर सीवा की इंद्र की रोज की रिजल्ट देखते हैं, तो चारों और की रिजल्ट में वारिस कम हैं, इसमें ही सहयोगी अच्छे हैं, लेकिन उन्हों को आगे बढ़ाओ या कोई भी नयों को लास्ट वालों को फास्ट करके वारिस क्वालिटी बाप के सामने लाओ. कोई-कोई निकलते हैं लेकिन गिंती करने वाले हैं. जब चाहते हो कि 2000 तक परिवर्तन हो, चाहते तो सभी ऐसे ही हो, तो वारिस कितने बनाए हैं? सत्युक सब चाहते हैं, लेकिन वारिस कितने बनाए हैं? सत्युक की प्रजा भी रोयल चाहिए, वह कम है, प्रजा बनी है, या जो अभी अनिक प्रकार की कॉन्फरेंसिस की है, व लेकिन बाप दादा क्या चाहते हैं? अभी वारिस quality तयार करो. यहां वारिस तयार करेगे, तब एडवांस पार्टी भी प्रत्यक्ष वोगी और बाप के नाम का प्रत्यक्षिता का नगाणा चारों और बजीगा अभी तक की Result में कहते हैं कि यह भी अच्छा काम कर रहे हैं या कोई कोई कहते हैं कि यही कर सकते हैं लेकिन पर्मात्मा की कि तरफ अटेंशन जाए पर्मात्मा का यकाले चल रहाँ है वह अभी In Cognito है गुप्त है, कहते हैं न ब्रह्मा कुमारियां अच्छा काम कर रही है, ब्रह्मा कुमारियों की तरफ अटेंशन जा भी रहा है, लेकिन किसके कहने से हो रहा है, किसने स्थापना की है, परमात्मा का कार्य है, यह अभी तक गुप्त है, बाबा का नाम बाला नहीं हुआ, अपनी शक्ति से सने से बाप को प्रत्यक्ष करने का अच्छा पुरिशार्ट कर रहे हैं लेकिन अभी जब तक सने ही हैं सहयोगी हैं तब तक बाप की प्रत्यक्षता मैदान पर नहीं आई हैं अच्छा है यहां तक हुआ है लेकिन सब के मुख से यहां निकले कि बस अभी सम आगया बाप आगया तब विनाश भी आएगा सब पैचान ले कि हां बाप आगया भगवान आगया हम सब का पिता आगया बाबा कहते हैं कि तब विनाश ऐगा बाप प्रत्यक्षता हुई और विनाश हो जाएगा तो बाप कहते हैं कि बाप से नहीं पूछो कि विनाश कब होगा बाप आप से पूछते हैं कि आप कब तयार होंगे बाबा पूछ रहे हैं, बाबा को लेट चाहिए परदा खोलें, तयार हो कि परदा खुलेगा और तयार होते रहेंगे अभी मेक अप ही कर रहे हैं अभी तो शक्ति जमाई नहीं की अभी तो पुरशार्थी कर रहे हैं अब परदा खुल गया तो कम से कम 16108 पक्के पक्के रत्नतो प्रत्यक्ष करो माला तो बनाओ बाप भी देखें तयार है इतनी मार्जिन है ज्यादा नहीं कह रहे हैं नौ लाक नहीं कह रहे हैं 16108 की माला बनाओ तो इस वर्ष बनाना देखेंगे कि 16108 की निर्विग्न अचल माला तयार है या अभी थोड़ा-थोड़ा लड़ खड़ाते हैं थोड़ा-थोड़ा खेल दिखाते हैं पांड़ो क्या समझते हो बोलो तयार हो दादियां तो बोलती हैं हाँ सभी शक्तियों की हाँ है 16108 तयार है अच्छा 18 तारिक को माला बना कर देना हाथ उठवाएंगे तो आधी सभा कहेगी 16000 में है 18 जन्वरी की बात कर रहे है बाबा 31 दिसंबर 1996 को आए बाबा कहते है 18 जन्वरी को माला बना कर देना सब का नाम देना हाथ उठवाएंगे तो आधी सभा कहेगी 16000 में है जो समझते हैं कि हम 16000 में हैं वो दादियों को अपनी चिटकी लिख कर देना कि मैं 16000 में हूं या 108 में फिर दादियां पास करेंगी ऐसे नहीं समझना कि चिटकी दे दी है पहले या पास करेंगी फिर बाब दादा पास करेंगे फिर फाइनल रिजल्ट बताएंगे चिटकी में अपना नाम लिख देने से थोड़ी पास हो जाएंगे पहले दादियां पास करेंगे और बाबा तो फिर फाइनल देखेंगे तो बाबा कहते हैं फिर फाइनल रिजल्ट बताएंगे अच्छा चारों और के सर्व उमंग उत्सा से आगे बढ़ने वाले सदा एकोनॉमी के अवतार बन समय, संकल, वानी और कर्म को बच्चे बाब दादा देख रहे हैं कि चारों और के बच्चे साकार में नहीं तो आकार रूप में मदुबन में ही हैं और आकार रूप में मना रही हैं जो पहुँचे हैं बाबा उनको भी देख रहे हैं और जो नहीं पहुँच पाए जो अपनी अपनी स्थानों के हैं बाबा उनको भी देख रहे हैं तो सभी को बाब दादा नए वर्ष की शांती वनके स्थापना की मुबारख और याद प्यार दे रहे हैं सभी संतुष्ट मणियों को नमस्ते हम सभी संतुष्ट मनी 108 की माला में रहने वाले रुहानी बच्चों का रुहानी बाब दादा को याद प्यार गुड मॉनिंग और नमस्ते शुक्रिया बाबा शुक्रिया बर्दान है अपने आदी अनादी स्वरूप की इस्मृती द्वारा सर्व बंधनों को समाप्त करने वाले बंधन मुक्त स्वतंत्र भव बाब दादा समझाते हैं आत्मा का आदी अनादी स्वरूप स्वतंत्र है मालिक है आत्मा स्ववना आत्मा संत्र सारी करमेंद्रिया गुलाम मैं आत्मा मालिक है तो आत्मा का आदी अनादी स्वरूप स्वतंत्र है मालिक है या तो पीछे परतंत्र बनी है इसलिए अपने आदी और अनादी स्वरूप को इस्मृती में रख बंधन मुक्त बनों हमको पहले तो याद था ना कि हम आत्मा है आत्मा भिमानी स्थिती थी सत्युक्त रेता में और द्वापर कल्योग में दे अभिमान में आ गए तो परतंत्र हो गए तो पहले आदी अनादी मना परमधाम में और सत्युक्त रेता में तो आत्मा भिमानी तो मालिक स्वतंत्र और द्वापर का लियोग में देयभिमान आने से परतंत कर्मेंडियों के गुलाम बन गए तो इसलिए बाबा कहते कि अपने आदी और अनादी स्वरूप को इस मृति में रख बंधन मुक्त बनो, मन का भी बंधन न हो अगर मन का भी बंधन होगा तो वह बंधन और बंधनों को ले आएगा बंधन मुक्त अर्थात राजा, स्वराज अधिकारी ऐसे बंधन मुक्त स्वतंत्र आत्माई ही पास्वित ओनर बनेंगी अर्थात फर्स्ट डिविजन में आएंगी तो मैं आत्मा मालिक, कर्मेंदरियां मेरी गुलाम, सूख्ष्म और स्थूल कर्मेंदरियां तो आत्मा बंधन मुक्त, राजा, स्वराज अधिकारी और मैं दे अभिमान में आ अगया कर्मेंदरियां मुझ पर शाशन करने लगी मैं आत्मा गुलाम हो गई तो परतंत्र बंधन युक्त इसके विप्रीद हमें क्या बनना है बंधन मुक्त, राजा, स्वराज जदिकारी स्वतंत्र, पासवे दौनर फ़स डिविजन में आने वाली आत्मा ऐसे हमें स्वतंत्र बंधन मुक्त बनना है आदी अनादी स्वरोग की स्मृती से स्लोगन है मास्टर दुखरता बन दुख को भी रूहानी सुख में परिवर्तन करना ही सच्ची सेवा है मास्टर दुखरता बन दुख को भी रूहानी सुख में परिवर्तन करना ही सची सेवा है तो हमें भी सब के दुख दूर करने हैं और बाबा समान सब को सुख देना है तो ये थी आज की मुर्ली रिवाइस करने के लिए पॉइंट्स हैं आज बाब दादा सनेही सहयोगी बच्चों के उमंग उत्सा खुशी को देख रहे थे बाबा ने सभी बच्चों को अपने दिल में बिठाया दूर दूर कहीं भी बैठे हैं लेकिन बाबा के करीब हैं बाबा सब को सामने देख रहे हैं नव वर्ष और डाइमंड हॉल के उत्गाटन की बाबा ने सभी को मुबारक दी तो हमें क्या करना है सदा बाब को साथी रूप में अनुभव करना है ड्रामा में जो भी सीन है अच्छा है जैसा हम सोचेंगे वैसा वाइब्रेशन वैसा सीन और बाबा से मिली शक्तियों को समय पर यूज करना है तब हमें होंगे अनुभव तो ये नवीनता करने है ज्यान गुंड शक्ति के अनुभवी मूर्थ बनना है अपना फाउंडेशन पक्का करना है अनुभवी मूर्थ कैसे होंगे? साक्षी, न्यारे और प्यारे हर परिस्तिती उन्हें खेल मनुरंजन लगेगी तो हमें योगी बनना है, योध्धा नहीं अचल अडोल बनना है, हल्चल से परे अचल अडोल बनना ही है और तीवर पुरशार्थी बनना है, अल्बेले नहीं सोल कॉंशेस बनना है, डेट कॉंशेस नहीं और निश्चय से हिम्मत का पाव आगे बढ़ाना है तब मिलेगी हमें बाब की मदद और सेवा में क्या करना है? बाबन का वारिसात्माएं निकालने हैं और बंधन मुक्त होने का वर्दान मिला और हमें मास्टर सुख करता बनना है पूरी मुर्ली से स्वमाल लेंगे मैं अनुभवी मूर्थ आत्मा हूं मैं अनुभवी मूर्थ आत्मा हूं ओम शान्ती मन को गजन सी मिली है उचाई धरती सी है धीरता हम निपाई मन को गजन सी मिली है उचाई सागर सी गहराई आई हदय में संतुष्टता जिंदगी में समाई सुन्दर खयालों की सौगात दी है मन भावनी सी मधुरबात की है परदानों की हम पे बरसात की है परदानों की हम पे बरसात की है किसे को नजर वो आए नाए नजरों से मेरी नहीं दूर जाए किसी को नजर वो आए नाए नजरों से मेरी नहीं दूर जाए कैसे कहे हम ये अनुभाव की वाते कैसे कहे हम ये अनुभाव की वाते शाप्तों में वरणन किया कैसे जाए खुशियों की वरशा दिन रात की है मन भावनी से मधुर बात की है बरदानों की हम बिवरसात की है इश्वर से हमने मुलाकात की है मन भावनी से मधुर बात की है इश्वर से हमने मुलाकात की है मन भावनी से मधुर बात की है मिली है खुशी हम को प्रभु से मिलन की मरदानों की हम बिवरसात की है मरदानों की हम बिवरसात की है झाल झाल